नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम dr Nagender yadav है। आज मैं आपको बताऊंगा कि बर्ड्स की आईज में जो इन्फेक्शन हो जाता है किस कारण से होता है, हम पक्षियों को आंखों में इन्फेक्शन ना हो उससे कैसे बचा सकते हैं और इसका अगर होने के बाद उसका क्या ट्रीटमेंट है। लेकिन मैं आज आपको एक एक करके उन सभी कारणों के बारे में बताऊंगा कि बर्ड्स की आईज में इन्फेक्शन क्यों हो जाता है और कितने प्रकार का इन्फेक्शन होता है और उसको कैसे ट्रीट कर सकते हैं। नॉर्मली जो है अपने लव बर्ड्स में, बजरीज में आपने देखा होगा, यानी पक्षी की आंखों में जो है रेडनेस आनी शुरू हो जाती है। ये रेडनेस जो है कई बार बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकती है, किसी एलर्जिक रिएक्शन की वजह से भी हो सकती है। और एक बार जब आंखों में सूजन आ जाती है तो पक्षी की आंखों में से जो पानी गिरना शुरू हो जाता है। एक होता है यूवीआइटिस, यानी कि पक्षी की जो इंटरनल आई है उसके अंदर स्वेलिंग आ जाती है। यह भी किसी न किसी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से होती है, या पक्षियों के खाने में विटामिन ए की यदि कमी हो जाती है उस कंडीशंस में भी हम पक्षियों की आंखों में सूजन देखने को मिलती है। पक्षियों में एक बीमारी होती है मैरेक्स डिजीज, जो बर्ड्स में होती है खासली, उस कंडीशन में भी जो है पक्षियों की आंखों में इन्फेक्शन देखने को मिलता है। मैरेक्स डिजीज में पक्षियों की आंखों में डिफॉर्मिटीज देखने को मिलती है, यानी पक्षी की जो आंखें हैं टेढ़ी मेढ़ी हो जाती हैं, आंखों में से पानी निकलना शुरू हो जाता है, या कई बार ब्लाइंडनेस यानी आपका पक्षी अंधा भी हो जाता है। ये मैरेक्स डिजीज के सिम्टम्स हैं। मोस्टली जो है पिजन्स में इस तरह के आपको सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। एवियन पॉक्स यानी पक्षियों का चेचक, मोस्टली ये कबूतरों में और लव बर्ड्स में काफी देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, पक्षी की आंख में या पक्षियों के चोंच वाले हिस्से में छोटे-छोटे चेचक जैसे दाने को देखने को मिलते हैं। उन चेचक के दानों में जो है पस फॉर्मेशन या पस्चुल पस जैसा सब्सटेंस आपको देखने को मिलेगा। यदि आप उसको दबाएंगे तो उसमें से पस निकलेगा। और ये जो इन्फेक्शन है कई बार चोंच के ऊपर आंखों के अंदर होता हुआ पूरी आंखों को ही इन्फेक्शन पूरा घेर लेता है। उस कंडीशन में क्या है, पक्षी की पूरी आंख इन्फेक्टेड होने के कारण कई बार पक्षी की जो आंख की रोशनी है वो भी पूरी खत्म हो जाती है। पक्षियों की आंखों में जो बीमारियां होती हैं उसके कारण क्या होते हैं? ज्यादातर आपका पक्षी बैक्टीरियल इन्फेक्शन की यदि चपेट में आता है उसके कारण आपको आंखों में ये इन्फेक्शन देखने को मिलता है। मोस्टली बैक्टीरियल में साल्मोनेलोसिस का जो इन्फेक्शन होता है सबसे ज्यादा पक्षियों को प्रभावित करता है और उसी की चपेट में आने के कारण पक्षियों में जो आंखों में ये सिम्टम्स देखने को, यह एक पक्षी में स्टार्ट होता है, फिर धीरे धीरे जो है सभी पक्षियों में फैल जाता है। Fungal infection, aspergillosis fungal infection के कारण भी पक्षियों में जो है आइज में आपको बीमारी के सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। एस्परजिलोसिस जो फंगस है मोस्टली पक्षी के जो है रेस्पिरेटरी सिस्टम्स को प्रभावित करता है। आपको रेस्पिरेटरी सिम्टम्स भी देखने को मिलेंगे और रेस्पिरेटरी सिम्टम्स के साथ साथ आपको जो है आइज का इन्फेक्शन भी देखने को मिलेगा। ये जो है आपका एस्परजिलोसिस फंगल इन्फेक्शन के कारण। विटामिन ए और विटामिन ई की डेफिशिएंसी यदि आपके पक्षी के भोजन में है उस कंडीशन में भी आपको जो है बर्ड्स में आइज से रिलेटेड डिफॉर्मिटीज आपको देखने को मिलेगी। इसलिए आपको विशेष ध्यान रखना है पक्षी के खाने में विटामिन ए और विटामिन ई की कमी ना होने। ट्रीटमेंट, जैसे ही आप किसी बर्ड्स में आइज के कोई भी सिम्टम्स देखने को मिलता है, आइज में पानी आ रहा है या आइज में रेडनेस बहुत ज़्यादा आ गई है या पॉक्स के कोई लीजन्स आपको बर्ड्स में इमीडिएट दिख रहे हैं, तो इमीडिएट जो है आप उस बर्ड्स को अपने जो स्वस्थ पक्षी हैं उनसे अलग कर दीजिए। पिंजरे की साफ सफाई का विशेष ध्यान रखिए। बर्ड्स को अलग करने के बाद बर्ड्स में आपने ट्रीटमेंट तुरंत चालू कर देना है। सबसे पहले तो बर्ड्स की डाइट में विटामिन ए ऐड करना शुरू कर दीजिए और विटामिन ई। जो पक्षी आपका आंखों के इन्फेक्शन से प्रभावित है, आप एक कटोरी में पानी लीजिए, पानी के अंदर आप बोरिक एसिड, बोरिक एसिड से जो है आप पक्षी की आंखों को सुबह शाम साफ कीजिए, कॉटन से लेके उनकी आईज को वॉश कीजिए। वॉश करने के बाद जो है पक्षी की आंखों में जो है सिप्रोफ्लोक्सासिन आई ड्रॉप आप सुबह शाम डालिए, दो दो ड्रॉप आप डालिए। इसके अलावा क्लोरमफेनिकोल आई ड्रॉप्स भी आप पक्षियों की आंखों में डाल सकते हैं। यदि आपको लगता है पक्षियों की आंखों में इन्फेक्शन के साथ साथ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन भी है, तो रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन को क्योर करने के लिए पक्षियों को जो आप एंटीबायोटिक का प्रयोग जो है पक्षियों के पानी में कीजिए। इसमें जो मेनली एंटीबायोटिक हम यूज करते हैं वो एनरोसिन ओरल सॉल्यूशन होता है, टेन परसेंट सॉल्यूशन होता है। एक एम एल एनरोसिन सॉल्यूशन एक लीटर पानी में डिसॉल्व करके आप पक्षियों को पीने को दीजिए। इसके अलावा लिक्सन पाउडर आप दे सकते हैं। लिक्सन में जो सेफेलेक्सिन सॉल्ट होता है, दो से चार ग्राम लिक्सन पाउडर जो आप एक लीटर पानी में पक्षियों को पीने को दे सकते हैं। समय समय पर पक्षियों की हेल्थ चेकअप अपने वेटनरी डॉक्टर के द्वारा करवाते रहिए, यानी कोई भी सिम्टम्स आपको स्टार्टिंग में नजर आएगा, डॉक्टर उसको तुरंत पहचान करके उसका वहीं निदान कर देगा। पक्षियों के खाने में रेगुलर विटामिन ए और विटामिन ई की मात्रा आप रेगुलर दीजिए। पक्षियों की डिवॉर्मिंग रेगुलर कीजिए, यानी पक्षियों को जो है पेट के कीड़ों की दवाई दो महीने में आप एक बार रेगुलर पीने के पानी में दीजिए। जो दवाई की डोज आप जो होते हैं एल्बेंडाजोल साल्ट होता है, एक एम एल एल्बेंडाजोल सॉल्ट जो है एक लीटर पानी में आप लगातार तीन दिन आप दे सकते हैं। इससे आपके पक्षियों की डिवॉर्मिंग हो जाएगी, इससे भी आपके पक्षियों को काफ़ी राहत मिलेगी आइस की इन्फेक्शन। यदि आपको पक्षियों की आंखों से संबंधित और किसी समस्या के बारे में जानता है या आपका कोई सुझाव है तो आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।